क्यों पानी भर रहे
हेलो एवरीवन, वेलकम करती हूँ एक बार फिर से नए ब्लॉग में। तो आज हम आपके लिए मोटिवेशन वीडियो लेकर आए हैं। होम Cleaning एक बहुत कठिन टास्क होता है, लेकिन अगर हम इसको स्मार्टली तरीके से करेंगे तो ये बहुत इजी और एकदम चमकता हुआ बाथरूम आपका डेली मिलेगा। तो आज हम कुछ टिप्स के साथ ये शेयर करेंगे जो चुटकियों में आपका बाथरूम क्लीन हो जाएगा। तो सबसे पहले बाथरूम का ये लुक देख लीजिए, कितना हार्ड ये जो नल के जो हार्ड पानी होते हैं वो चिपक जाते हैं। इस तरह से नल का लुक चेंज हो जाता है, जंग लग जाते हैं, बाथरूम बहुत ज़्यादा गंदा हो जाते हैं। तो ऐसे में क्या करें कि चलिए आप छोटा मोटा हम टिप्स आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो ये है टाइल्स क्लीनर, जो चुटकियों में आपके टाइल्स को साफ़ कर देगा, ना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। और ये हार्डवेयर की दुकान पे मिल जाता है। 130 या 140 रुपए के रेंज में आपको ये मिल जाएगा। और ये आपको आराम से इजी तरीके से किसी भी ऑफलाइन दुकान पे आप मिल, मतलब आप ले सकते हो। तो चलिए इसका एक सलूशन बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक गिलास पानी लिया है छोटे गिलास से, और उसके बाद इसमें हम पाँच से छः चम्मच डाल देंगे टाइल्स क्लीनर। अब इसके बाद एक स्टे मतलब एक बॉटल में, स्प्रे बॉटल में इसको हम जो है डाल देंगे और थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा ये Cleaning बन चुका है। अब चलिए यहाँ पे एक हमारे पास और है जो नल को साफ़ करता है, गंदे से गंदे जंग को ये मिटा देता है और चुटकियों में ये बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता। तो ये मैंने ऑनलाइन फ़्लिपकार्ट से मंगाया था और ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा और डेढ़ सौ या एक सौ अस्सी के रूप मतलब रेंज में मिल जाता है। तो इससे जो सारे नल पे जो हार्ड स्टेट क्या बोलते हैं इसको, हार्ड मतलब जैसे पानी जो होता है ना, वो खारा होने के कारण इस तरह से जंग लग जाते हैं और इसको छुड़ाना बहुत मुश्किल काम हो जाता है। तो इस तरह से पहले हम सारे नल पे लगा देंगे। अब करते हैं टाइल्स को क्लीन। तो आप नीचे की जो दीवार होती है बाथरूम की, वो सबसे ज़्यादा गंदी हो जाती है, जिन्हें डेली साफ़ करना मुश्किल काम है। लेकिन अगर हफ्ते में एक दिन इस टाइल्स क्लीनर को एक स्प्रे बॉटल में डाल के बस हल्का से स्प्रे करके और इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद इसको ब्रश से, कपड़े वाले ब्रश से या फिर टाइल्स वाले जो ब्रश होते हैं उससे आप रगड़ दीजिए, ये मिनटों में साफ़ हो जाता है और आपका बाथरूम एकदम शीशे की तरह चमक जाता है। तो मैंने ये जो वीडियो बनाया था ना, मैंने एक हफ्ते मतलब छोड़ दिया था बाथरूम को, बिल्कुल भी साफ़ नहीं किया था। इस वीडियो को मुझे बनाना था, आप लोगों को दिखाना था कि ये बहुत मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है।
आप इसको डेली अगर पाँच मिनट देते हो अपने बाथरूम में नहाते टाइम तो ये साफ़ हो जाएगा। लेकिन मैंने इसको बस आप लोगों को वीडियो दिखाने के पर्पज़ से मैंने इस बाथरूम को गंदा छोड़ रखा था। तो देखिए ये जो स्प्रे हमने बना लिया है टाइल्स स्प्रे, ये बहुत अच्छा तरीका है, बहुत अच्छा सोल्यूशन है और मतलब लोगों के यहाँ तो आसानी से ये मिल जाएगा हार्डवेयर की दुकान पे। तो देखिए अभी मैंने जो साफ़ किया था मेरे को ध्यान से उतर गया था कि मुझे ग्लव्स लगाना है। ग्लव्स लगाने से क्या होते हैं, जो हमारे क्या बोलते हैं, ये जो टाइल्स क्लीनर होते हैं हमारे हाथों पे कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। नहीं तो बहुत जल्दी से हाथ ये क्या करते हैं ना, वैसे तो ख़राब नहीं होता है हाथ, बट थोड़े बहुत जो है हाथ थोड़ा अजीब सा लगता है देखने में। तो इस तरह से आप ग्लव्स लगा लें और उसके बाद एक साफ़ मतलब जो बर्तन मांजने वाला जो स्क्रॉच बाइट आता है वो ले ले और बस उसी से आप इसको रगड़ दें। तो देखिए ये फटाफट से कैसे मैं इसको स्प्रे करती जा रही हूँ और उसके बाद इसको रगड़ती जा रही हूँ। टाइल्स भी चमचमा गया और टाइल्स जो बाथरूम का दीवार था वो भी एकदम अच्छे से चमक गया। तो बहुत आसान है और मैंने दो तीन वीडियो बाथरूम का शेयर किया था और ये जो हमने शेयर किया है आप ज़रूर, आप लोगों को मोटिवेशन मिलेगा, इस वीडियो को ज़रूर देखना। तो हमने यहाँ पे नल को साफ़ करने के लिए थोड़ा सा पीताम्बरी का इस्तेमाल किया। पीताम्बरी जो है स्टील, तांबा, पीतल को एकदम चमका देता है। तो आप देख ही सकते हो कि ये जो हमारे कमबोर्ड के साइड में ये जो नल है कितना जंग लगा हुआ है, काफ़ी हार्ड वाटर इसमें जो है काफ़ी दिनों से चिपका हुआ है। तो इसको छुड़ाने के लिए आप थोड़ा सा जो है पीताम्बरी का भी यूज कर सकते हो या फिर कोलगेट लगा सकते हो या फिर नींबू और सोडे का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये अभी हम जो है पहली बार इसमें जो है ये पीताम्बरी लगा रहे हैं। अगर आप दो तीन बार लगा के साफ़ करेंगे ना तो आपका जो नल है एकदम चांदी की तरह चमक जाएगा। तो बस इसी तरह से हमने जो टाइल्स क्लीनर है उसको नल में एक बार दोबारा से फिर से लगा दिया है और उसके बाद इसको हम रगड़ देंगे। इसको जो है मतलब जूने से, मतलब एक तार वाला जूना आता है या फिर इस तरह से, और देखिए मेरे आँखों में पड़ गए हैं। तो बस इस तरह से रगड़ देना है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है, बस पाँच मिनट का काम है और आपका बाथरूम एकदम शीशे की तरह चमक जाएगा।
इसी तरह से हम बाथरूम के जो दरवाज़ा हैं, ये एल्यूमिनियम का है तो इसको भी बहुत अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ इसी क्लीनर से और बहुत अच्छे से चमक जाता है। लेकिन हाँ ये लकड़ी के दरवाजे पे ना डालें, इससे क्या होगा, स्क्रैच पड़ जाएँगे और कलर उसका फेड हो जाएगा। तो थोड़ा सा इसका ध्यान में रखते हुए करिए। और अब बारी आती है कम्बोर्ड की। कम्बोर्ड बाथरूम में अगर साफ़ करें तो कम्बोर्ड साफ़ ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो बस यहाँ पे भी ज़्यादा मेहनत करने की नहीं ज़रूरत है। बस हल्का सा ब्लू वाला जो हार्पिक होता है वो सभी के घरों में होता है, सभी उससे साफ़ करते हैं। तो हार्पिक दो तरह के आते हैं, एक ब्लू एक रेड आते हैं। तो वो ब्लू जो है कम्बोर्ड के लिए अच्छा होता है, रेड जो है टाइल्स के लिए, लेकिन उससे अच्छा जो हमने अभी टाइल्स क्लीनर दिखाया वो सबसे बेस्ट। इस तरह से एक ब्रश आते हैं, वाइपर वाले ब्रश, ये मिनिमम ढाई तीन सौ में आते हैं और जहाँ हमारा ये कोने कोने में हाथ नहीं पहुँच पाता है वहाँ ये ब्रश काम करता है। तो इसको आप ज़रूर बाथरूम में रखें, बाथरूम के लिए, किचन के लिए सबसे बेस्ट रहता है। तो देखिए जो कम्बोर्ड के साइड का मतलब ये है ना, यहाँ पे हमारा हाथ पहुँचना इम्पॉसिबल है। तो इस ब्रश की मदद से मैंने देखिए कोने कोने में बस वही टाइल्स क्लीनर को डाल के और मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया। और इसमें वाइपर भी है, वाइपर से भी इसको मतलब पानी सारा इसको ड्रेन आउट कर सकते हो। अब यहाँ पे टाइल्स हमारे सारे क्लीनर क्लीन हो गए हैं। अब ये नल की बारी आती है तो नल को हमने दस मिनट के लिए छोड़ दिया था और अब उसके बाद वापस जूने से इसको रगड़ देंगे और रगड़ने के बाद इसको हम धुल देंगे। तो अगर हफ्ते में ज़्यादा अगर आपका हार्ड जो है हो गया है नल, बहुत ज़्यादा इसमें जंग लग गया है, तो हफ्ते में दो दिन करिए और पक्का आपका जो है ये स्टील के फॉर्म में हो जाएगा, चमक जाएगा। तो बस इस तरह से हमने पूरे बाथरूम को अच्छे से क्लीन कर लिया है। बाथरूम के जो दीवार होते हैं, इस तरह से वाइपर में एक कपड़ा अच्छे से लगा के इसको अच्छे से पोंछ सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि डेली इसको पानी डाल के धुले। तो देखिए हमारे जो ये ब्रश है वाइपर वाले, मैंने इस दीवार पर रगड़ दिया था, ज़्यादा गंदा हो गया था और उसके बाद मैंने वो अच्छे से साफ़ कर दिया। तो ये जो हमारा मतलब मुश्किल से मुझे दस मिनट लगा है बाथरूम क्लीन करने में, और वो भी मैंने एक डेढ़ हफ्ते से छोड़ रखा था इस बाथरूम को, काफ़ी गंदा हो गया था आप लोग को दिखाने के लिए। तो ये थोड़ा सा मुझे दस मिनट मेहनत करना पड़ा, नहीं तो ये सिर्फ पाँच मिनट का काम है, ज़्यादा बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। तो देखिए हमारे नल भी अच्छे से चमक गए हैं, हमारे बाथरूम के चारों तरफ की दीवारें अच्छे से एकदम शीशे की तरह चमक गई है। अब क्या करेंगे, नल को अच्छे से जो है सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। और एक टिप्स और बताऊंगी आप लोगों को, जब भी नल को अच्छे से चमकाएं और उसको सूखे कपड़े से पोंछने के बाद इसमें कोई सा भी ऑयल लगा दे, इससे क्या होगा, पानी जो है नल पर रुकता नहीं है।
और अब चलिए बाल्टी और टब को साफ़ करते हैं। तो आप लोग देख सकते हो हमारा मग कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। तो इसके लिए एक बेस्ट सॉल्यूशन है रेड हार्पिक, क्योंकि जो ब्लू वाला हार्पिक होता है ना बहुत हार्ड होता है, उससे बिल्कुल ना क्लीन करें। रेड हार्पिक ये सबसे अच्छा सॉल्यूशन है बाल्टी, टब और मग को साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा लिया है और इसको अब जो है मांज देंगे जूने से या फिर जो भी हो स्क्रबर से। और ये देखिए जितना भी हार्ड वाटर इसमें लगा हुआ है बाल्टी में, टब में, जितनी भी गंदगी है ये बस दो मिनट में साफ़ हो गए। इस तरह से वाइपर को भी साफ़ कर लेंगे, क्योंकि वाइपर जो है डेली हमें ज़रूरत पड़ती है पानी को साफ़ करने के लिए, तो वो भी जो है गंदे हो जाते हैं। तो इस तरह से रेड वाले हार्पिक से मग को साफ़ कर सकते हैं। देखिए कितना चमक गया है, एकदम नया का नया हो गया है। तो इस तरह से हम बाल्टी और टब मग को, वाइपर को हफ्ते में एक दिन ज़रूर रेड हार्पिक से साफ़ करते हैं। तो आप देख सकते हो कि बाल्टी मग कितने अच्छे से चमक गया है। तो आप हफ्ते में आप इसको सिर्फ एक बार यूज कर सकते हो, डेली आप सर्फ से मांज सकते हो, तो कभी भी आपके बाल्टी बाल्टी और टब गंदे नहीं होंगे। तो अब देखिए हमारा ये बाथरूम का लुक, तो देखिए बढ़िया से हमने इसको 10 से 15 मिनट में बाथरूम को क्लीन कर लिया है। और आप लोग कब करने वाले हो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना, या फिर कुछ अच्छा सोल्यूशन हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताना। तो बस ये मोटिवेशनल वीडियो आप लोगों के लिए है, और अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक करना, न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी पहुंच जाए। तो बस मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care. और हमारा बाथरूम देखिए डन डन।